कॉंग्रेस की प्रदेश अद्यक्ष अशोग चौधरी और राजूत की प्रदेश अद्यक्ष रामचंद्र पूर्वे कारले में काफी देर तक फसे रहें। कुर्वे थे जब यह उम्हारों की सब्सक्राइब कर रहे हैं और नारेबाजी कर रहे हैं और यह एक तरह से कहा जा सकता है कि खुली बगावत पूता रहे हैं जद्यू आर्जेटी और कॉंग्रेस के कि अब मुद्ध कर दिया जा है उनका टिकर कर दिया गया है पूरा सहाबाद में नितिस्कुमार को दिखा देंगे हम लोग पूरा सहाबाद के दर्ति से इनका इस्वास्त जाना है और इस बीच यहां हंगामा हो रहा है तो वैसी इस्तिती में पूलिस वीच्टा और जारी है अंदर नितिश कुमार है बाहर विरोध है यह एक तरह से कहा जा सकता है कि जदयू में टिकट बटवारे पर हुई एक तरह पटना में बीजेपी के कारेले में बख्तियार पूर के बीजेपी कारेकरता अवदेश यादव के नेटरी तुव में धरने पर बैठ गए हैं पार्टी कारेकरताओं को उपेक्षित और नजर अंदास कर गैर बीजेपी उमिद्वार को पैसा लेकर टिकट दे दिया गया है जो कभी बीजेपी का सदस्य ही नहीं था कारेकरताओं की मांग है कि पार्टी के द्वारा रण विजय सिंग और लल्लू यादव का नाम वापस लेकर यादव का जाए आसाराम और राधे मां के बाद अब एक और गुरू विवादो के खेरे में है इस गुरू पर इनके परिवार वालों ने ही गलत कामों में शामिल होने का आरोप लगाया है परिवार वालों का कहना है कि संद्ध दाता आश्रम आसराम की राहा पर एक और संद्ध मा और भाई निशाने पर ये है परिदाबाद का सिद्ध दाता आश्रम ये आश्रम इंदिनों विवादों में है इस आश्रम इस आश्रम की स्थापना हर्याना के पीठा दीश्वर रामा नुर्जाचार या स्वामी श्रीमा जगत गुरू सुदर्शनाचार या जी पुश्रतमाराज ने गद्धी संभाली माना जाता है कि विवाद यहीं से शुरू हुआ गद्धी पर कईयों की नजर थी लेकिन माना जाता है कि ताकत के दम पर पुश्रतमाचार ने गद्धी संभाद पुलिस ने आश्रम को सील कर दिया था उस दिन प्रवचन के दौरान कुछ लोगों ने गुरू माता पर अचानक तेज धार हत्यारों के साथ हमला कर दिया आरोप लगा कि हमला मौझूदा गुरू ने ही कराया था आरोप है कि गुरु महराज अपनी माता और भाई को काफी समय से परिशान कर रही है क्योंकि दोनों उनके गलत कामों का विरोत करते हैं हमले वाले दिन गुरु माता भक्तों के बीच कुछ खुलासा करने वाली थी इसकी भना गुरू नहीं ही और इस पूरे मामले को लेकर मठ में भक्तों का क्या कुछ कहना है चुले आपको सुनाते हैं क्या नाम है आपका? रोईद सिद्वानी अरोप लगाया है क्या है पूरा मामला? सिद्दाता आश्रम जनित सेवा चारिटेबिल ट्रस्ट संचिलित किया गया है और उसके द्वारा ही चल रहा है महेंदर शर्मा और उसकी भेने इस सिद्दाता आश्रम को अपना प्राइवेट प्रॉपर्टी समझ रही है तर्मा अपनी भेनों और माता जी के साथ ट्रस्ट में हिस्सा मांग रहे हैं जो की पॉसेबिली नहीं है क्योंके प्रॉपर्टी ट्रस्ट की है इस लिए उसने गुंडागर्दी की अपने साथी बीके वर्मा के साथ पचास साथ गुंडे ले आके मारपीड की सेवादारों को आज़ा है अभी गुंडे घुम रहे हैं उन्होंने कोट में ये भी का कि उसके साथी बीके वर्मा ने गुंडे लाई थे उसने ये बात कबूल की है कोट में वक्त एक छोटे से ब्रेक का है जल्द लोटते हैं